दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ कनेर या Oleander का जो प्लांट की कटिंग है। आप समर सीजन में विदाउट रूटिंग हार्मोन के साथ आप जो है किस तरह से हंड्रेड परसेंट सक्सेस रिजल्ट के साथ जो है Cuttings को ग्रो कर सकते हैं और कौन-कौन से टिप्स जो है मैं बताने वाली हूँ कि आपका समर सीज़न में भी जो है Cuttings grow हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। उससे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं आपकी दोस्त प्रिया आपके ही channel DIY things with Priya में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, मैंने काफ़ी Cuttings आप लोगों के साथ लगाना बताया है, तो उसमें ज़्यादातर कमेंट्स रहता है कि हम लोगों ने सेम प्रोसेस से कटिंग लगाया बट फिर भी नहीं लगा। लेकिन Cuttings को ग्रो करने के बाद जो टिप्स होता है वो मेन होता है कि आपने Cuttings को किस तरह से रखा है, मॉइस्चर मेंटेन किया है कि नहीं, ये सारी चीज़ें होती है। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको ये बताने वाली हूँ अभी इसी वीडियो में। तो मैंने ये जो Cuttings है वो बीस दिन पहले या बीस या बाईस दिन पहले आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर किया था। तो उसी समय जो इस प्लांट की कटिंग मैंने जो है काटा था उसी का ही मैंने जो है Cuttings grow किया है। तो आप देख सकते हैं ये जो प्लांट है काफ़ी मोटा है, मतलब आपके मिनिमम अंगुली जितना मोटा होना चाहिए। और यही जो फर्स्ट टिप्स अगर बोलेंगे, आपके पास एक प्लांट अगर हो तो ज़्यादा अच्छा है। ज़्यादा दूर से अगर आप डाली लाने जाएंगे तो समर सीज़न में जो है थोड़े से इसके जो सेल्स वगैरह है वो सूख सकते हैं, तो आपका शायद ना ग्रो हो। नीचे का जो पोर्शन है वो 45 डिग्री एंगल पे कट होना चाहिए। तो ये सेकंड टिप्स है कि आपका जो 45 डिग्री नीचे कट लगाते हैं, यानी थोड़ा सा तिरछा कट लगाना होता है और ऊपर से 90 डिग्री का कट लगाना होता है, बिल्कुल सीधा। तो ये चीज़ हमें ध्यान रखना होता है। नीचे से अगर आप 45 डिग्री का एंगल का कट लगाएंगे तो आपके जो सक्सेस रिजल्ट है वो ज़्यादा हो जाता है। और आ, सेमी हार्डवुड कटिंग लेना होता है, जो तीसरा टिप्स है वो आप देख सकते हैं कि सेमी हार्डवुड कटिंग है, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए, उसकी Cuttings भी थोड़ा ग्रो होने में दिक्कत होता है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा अगर तब भी ग्रो होने में दिक्कत होता है। फोर्थ जो टिप्स है दोस्तों कि आपके पास बिल्कुल शार्प कटर होना चाहिए, बिल्कुल तेज़ धार वाला, तभी आपकी जो कटिंग सक्सेस लगेगी। क्योंकि अगर आपने बिल्कुल धार वगैरह वाला अगर कटर वगैरह है तो आपके जो नीचे से सेल्स है वो बहुत ज़्यादा डैमेज रहेंगे और डैमेज रहेगा तो आपके सक्सेस रिजल्ट बहुत ही कम रहेगा। दोस्तों, मैंने यहाँ पर जो है सिर्फ मिट्टी का यूज़ किया है क्योंकि काफ़ी लोगों के पास कोकोपीट नहीं होता है, तो कमेंट्स में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि कोकोपीट की जगह पर क्या ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके वहाँ पर आ, मतलब चिकनी मिट्टी है बहुत ज़्यादा तो आप जो है थोड़ा सा उसमें सैंड मिक्स कर लीजिएगा, मतलब थर्टी परसेंट। मेरे यहाँ का जो मिट्टी है आप देख सकते हैं बिल्कुल भुरभुरी सी है, तो मैं नॉर्मल जो मेरा गार्डन सॉइल रहता है उसी में ही मैंने ग्रो किया है। और यहाँ पर मैंने जो है आप देख सकते हैं दूसरे किसी स्टिक की मदद से मैंने पांचवा टिप्स आप बोल सकते हैं इसको, दूसरे किसी स्टिक की मदद से जो है इसको दो इंच तक जो है नीचे होल कर लेना है हर एक जितनी आप Cuttings लगा रहे हो उतना डायरेक्ट आप कभी भी जो है Cuttings को मत डालिएगा, तो आपके जो है Cuttings जो सक्सेस रिजल्ट है वो कम हो जाता है। और यहाँ पर रूटिंग हार्मोन की जगह पर जो साफ फंगिसाइड है मैं उसी का ही यूज़ कर रही हूँ। ये सिर्फ इसलिए ताकि हमारा जो Cuttings है वो फंगस से ख़राब ना हो। तो यहाँ पर मैंने रूटिंग हार्मोन का यूज़ नहीं किया है, ये साफ फंगिसाइड का यूज़ मैं कर रही हूँ। और इसी से ही मैंने काफ़ी सारे जो है Cuttings लगाकर तैयार भी किए हैं। या आप हल्दी पाउडर भी यूज़ में ले सकते हैं, या आप जो है आपके घर में अगर एलोवेरा का प्लांट है तो उसका जेल भी यूज़ में ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन चीज़ें आपको बता दिया है कि अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन नहीं है तो आप क्या-क्या ले सकते हैं। या आप दालचीनी का जो पाउडर होता है उससे पाउडर कर लीजिए दालचीनी को, और उससे भी आप जो है Cuttings लगा सकते हैं। और रेनी सीज़न में आप नॉर्मल भी अगर कुछ भी नहीं लगाएंगे तब भी आपकी सक्सेस हो जाती है, लेकिन समर सीज़न में थोड़ा सा दिक्कत होता है। इसको बिल्कुल आप दो उंगली से इस तरह से टाइट कर दीजिए ताकि आपका जो Cuttings है वो बिल्कुल भी हिले नहीं। छठा टिप्स यही होता है कि बिल्कुल आप जो है Cuttings को बार-बार जो है चेक करने के लिए हिलाइए मत या निकाल कर देखिए मत। ये चीज़ आपको बहुत ध्यान रखना होगा कि आप बार-बार अगर देखेंगे आपकी Cuttings अगर एक बार भी हिल गई तो आपका Cuttings जो है सक्सेस रिजल्ट नहीं रहेगा। ऊपर से लॉक करना ज़रूरी है, तो यहाँ से मैं फंगिसाइड से भी लॉक कर रही हूँ। जो चीज़ मैंने जो इसके रूट्स में जो लगाया है वही मैं ऊपर लगा रही हूँ, जस्ट एक पेस्ट जैसा बनाकर गाढ़ा, उसी में दो तीन बूंद पानी लगाकर मैंने जो इसको लॉक किया है। आप यहाँ पर जो है नेल पेंट का भी यूज़ कर सकते हैं या हल्दी पाउडर से भी इसको लॉक कर सकते हैं, या आप जो है एलोवेरा का जेल का जो जेल रहता है उससे भी आप जो है इसको लॉक कर सकते हैं। सातवां जो टिप्स है दोस्तों, ये जो फंगिसाइड मैंने एक चम्मच जितना लिया था यहाँ पर जिससे मैंने Cuttings grow किया, वही मैं पानी फर्स्ट टाइम देती हूँ। मैं कभी भी नॉर्मल वाटर जो है नहीं डालती हूँ फर्स्ट टाइम में, ताकि हमारे प्लांट के जो Cuttings लगाई है उसमें जो है फंगस ना लगे, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। कुछ एक ये जो साथ में मैं आपको टिप्स बताती जा रही हूँ, इसी से ही आपके जो है सक्सेस रिजल्ट बहुत ज़्यादा होगा। समर सीज़न में इन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। इस वीडियो को मेरा बनाने का जो मेन मकसद था, क्योंकि काफ़ी लोगों के पास जो है ना तो कोकोपीट होता है और ना ही उनके पास रूटिंग हार्मोन रहता है, तो और क्या चीज़ से आप कर सकते हैं। जो यहाँ पर आठवां टिप्स है वो सबसे मेन है Cuttings को लगाने के बाद का। आपने अपने Cuttings को कहाँ पर रखा है, Cuttings का जो मैंने आप देख सकते हैं ये मेरा डबल स्टैंड का मतलब है, तो वहाँ मैंने नीचे एक और लकड़ी का पाटा लगा दिया था ताकि मैं यहाँ पर अपने Cuttings या जो प्लांट शेड में रखना है उनको मैं रख सकूँ और जो है मेरी जो Cuttings है वो बहुत अच्छे से रेडी हो पाए। तो या यहाँ से भी इनको धूप नहीं लगती है और सामने की साइड से भी जो है प्लांट रहते हैं लाइन से, तो मैं Cuttings जहाँ रखती हूँ उसके सामने थोड़े से बड़े-बड़े से प्लांट रख देती हूँ ताकि जो है प्लांट को बिल्कुल भी धूप ना लगे, लेकिन रोशनी भरपूर मिले उनको।
तो आठवां टिप्स यही है दोस्तों कि आप अपनी Cuttings को बिल्कुल अंधेरे से जगह पर बिल्कुल मत रखिए, जहाँ प्रॉपर रोशनी आए वहाँ रखिए और मॉइस्चर मेंटेन करना ज़रूरी है। नाइन जो टिप्स है, मॉइस्चर मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। कभी आपने पानी दिया और कभी नहीं दिया, Cuttings एक बार अगर सूख गई तो आपकी Cuttings फिर से नहीं ग्रो हो सकती है। तो मॉइस्चर मेंटेन करना ज़रूरी है, रोशनी का भी ध्यान रखना ज़रूरी है। दसवां जो टिप्स है कि वेदर का ध्यान रखना, अगर बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है तो आप अपनी Cuttings को ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर उनको पानी मिले, लेकिन बहुत ही कम, बहुत मतलब बहुत तेज़ बारिश हो रही है, आपने Cuttings बाहर ही छोड़ दिया तो आपकी Cuttings बिल्कुल भी ग्रो नहीं होगी। तो आपको वेदर का भी ध्यान रखना पड़ेगा, मॉइस्चर का, सनलाइट का, हर चीज़ इसको चाहिए, लेकिन बहुत ही लिमिटेड में चाहिए होती है। अब आप पूछेंगे कितना, तो मैंने आपको बता दिया है। आपके पास अगर स्टैंड नहीं है, जैसे मैंने स्टैंड अभी दिखाया आपको, तो आप किसी बड़े प्लांट के जो नीचे जो जगह होती है वहाँ रख दीजिए। पहले मैं उसी तरह से करती थी जब मेरे पास स्टैंड नहीं था, तब मैं कोई बड़े प्लांट के नीचे जो Cuttings लगाती थी उनको रख देती थी, ताकि उनको प्रॉपर शेड में भी रहे और जो है हमारा प्लांट जो है सनलाइट भी उसको हल्की मिले, मतलब सेमी शेड जैसा मिले। दूसरी चीज़, अगर बारिश वगैरह हो तो वो बड़ा प्लांट रहे तो उसके नीचे बहुत ही कम उसको जो है बारिश का पानी मिले। तो इस तरह से आप जो है इन दस टिप्स को अगर ध्यान रखेंगे तो आपकी Cuttings जो है समर सीज़न में भी जो है ग्रो हो जाएगी। दोस्तों Cuttings को लगाने के बाद में मेन यही रहता है कि आपने अपने Cuttings का मॉइस्चर ध्यान रखा है कि नहीं, या उसे शेड में रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि समर सीज़न में बहुत ज़्यादा तेज़ धूप होती है और वो आपकी Cuttings बिल्कुल नहीं सह सकती, एक परसेंट भी उसका जो धूप है वो नहीं सह सकती। अगर इसको प्रॉपर एक घंटे की तेज़ धूप मिल जाएगी तो ये Cuttings जो है सूख जाएगी। इसीलिए मैं ये चीज़ बता रही हूँ कि आप बिल्कुल इनको शेड में रखिए। और मैंने जो है ये Cuttings आप देख सकते हैं, ये बीस दिन बाद का रिज़ल्ट बता रही हूँ आपको। बीस दिन बाद में प्लांट की Cuttings जो है बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है, लेकिन अभी जो है समर सीज़न में इसके रूट्स अभी बहुत अच्छे से रेडी नहीं हुए हैं। अगर ये चीज़ रेनी सीज़न में मैं इस Cuttings को ग्रो करती तो शायद इसका रिज़ल्ट और जल्दी रहता। और आप देख सकते हैं मेरा गमले का जो मिट्टी है वो हर समय इतना ही मॉइस्चर रहता है, बहुत ज़्यादा मैं पानी इसमें नहीं देती हूँ और बहुत कम भी नहीं देती हूँ, मतलब इतना रहे कि हमारा प्लांट अच्छे से जो है हर समय मिट्टी मॉइस्ट रहे।
दोस्तों।
तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल बटन पर भी प्रेस करना पड़ेगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है या कुछ बताना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के पूछ सकते हैं या बता सकते हैं। दोस्तों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक में फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो वहाँ से आप जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ।